एक बार की बात है, एक जंगल में एक बहुत ही चालाक बिल्ली रहती थी। उसका दिमाग बहुत तेज था। एक दिन चालाक बिल्ली रात में जंगल में घूम रही थी। तब उसे शेर कुत्ता नजर आता है। चालाक बिल्ली उसके पास जाती है। तब उसे नजर आता है कि शेरू ने एक खरगोश मारा है और वो उसे खाने की तैयारी कर रहा था।
शेरू, तुम क्या कर रहे हो?
मैंने अभी अभी एक खरगोश मारा है, मैं अब आराम से खाऊंगा। चालाक बिल्ली को तब बहुत भूख लगी थी और उसे वो खरगोश खाने का था। उसे ये भी पता था कि शेरू तो उसे खाने के लिए नहीं देगा, इसीलिए वो दिमाग लगाती है और कहती है,
शेरू, क्या तुम्हें पता नहीं रात में खरगोश खाने से भूत पीछे लग जाते हैं और जब वो तुम्हें पकड़ लेते हैं वो तुम्हें खा जाते हैं। यही सब धूर्त लोमड़ी के साथ भी हुआ था, वो बेचारी जैसे तैसे बची थी। क्या तुम्हें भी इन सब में गुजरना है?
बिल्ली की बात सुनकर शेरू कुत्ता डर जाता है। मुझे भूतों से बहुत डर लगता है, अब मैं क्या करूं? ये खरगोश मैं कहाँ रखूं?
शेरू, मुझे लगता है रात में मारा हुआ खरगोश खाना ही नहीं चाहिए। मैं तुम्हें मुसीबत में नहीं देख सकती। तुम ये खरगोश मुझे दे दो, मैं इसे खा लूंगी।
क्या फिर तुम्हारे पीछे भूत नहीं लगेंगे?
शेरू, जिसने खरगोश मारा है सिर्फ वही खरगोश नहीं खा सकता, पर मैं तो खा सकती हूँ ना।
अरे ऐसी बात है, फिर तुम ये खरगोश ले सकती हो और तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया, तुमने मुझे बड़ी मुसीबत में पड़ने से बचाया।
अरे ये तो कुछ भी नहीं है, मैं हमेशा तुम्हारी मदद करने के लिए तैयार हूँ।
शेरू कुत्ता वहां से निकल जाता है। चालाक बिल्ली जोर जोर से हंसने लगती है।
ये कितना बेवकूफ है, शेरू को तो मैं कभी भी आसानी से बेवकूफ बना सकती हूँ।
और फिर वो खरगोश खा लेती है। इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि हर किसी पर आंख बंद करके भरोसा नहीं करना चाहिए। तो दोस्तों, इस कहानी में हम बात करने वाले हैं एक जादुई सोने की गाय की। जंगल में एक जादुई सोने की गाय थी। उस गाय का दूध पीते ही कोई भी बीमारी और कोई भी जख्म ठीक हो जाया करता था। पर जंगल के शिकार करने वाले जानवर इस गाय को खाने के पीछे ही पड़े थे। इन सब परेशानी से दूर जाने के लिए सोने की गाय जंगल के बाहर दूर पहाड़ में आकर रहने लगे। इन सब को बहुत साल बीत जाते हैं। इधर जंगल में वो शिकारी जानवर भी उस गाय के बारे में भूल जाते हैं। थोड़े दिनों बाद जंगल का राजा शेर खान का बेटा रिकी जंगल के पहाड़ों पर खेल रहा था। वो यहाँ वहां कूद रहा था। तब उसका पैर फिसल जाता है और वो ऊंचे पहाड़ से नीचे गिरता है। उसे बहुत जख्म आती है और वो तभी बेहोश हो जाता है। ये बात जब शेर खान को पता चलती है, वो दौड़ते हुए अपने बेटे के पास आता है, उसे अपने घर ले जाता है। बहुत सारे उपाय करने पर भी शेर खान का बेटा ठीक नहीं हो पा रहा था और वो बेहोशी के हालत में ही था।
शेर खान अब बहुत परेशान हो जाता है। अपने बेटे को बचाने के लिए वो बहुत मेहनत लेता है, पर कोई फायदा नहीं होता। शेर खान बहुत दुखी हो जाता है। वो जंगल में ऐलान करता है कि जिसके पास भी उसके बेटे को बचाने का उपाय होगा, उसे बहुत बड़ा इनाम मिलेगा। जंगल के कई जानवर शेर खान के बेटे को बचाने की कोशिश करते हैं, पर उनकी कोशिश नाकामयाब हो जाती है। जंगल में एक बूढ़ा हाथी था। वो शेर खान के पास आता है और शेर खान को जादुई गाय के बारे में बताता है। शेर खान अब देर नहीं करता। वो जल्दी से जंगल के बाहर पहाड़ों में जाता है और गाय को ढूँढने लगता है। बहुत ढूँढने के बाद वो सोने की जादुई गाय उसे तालाब किनारे बैठी हुई नजर आती है। वो उसके पास जाता है और उससे बीती बातें बताता है।
शेर खान, वो सब तो ठीक है, मुझे आपके बेटे को बचाने में बहुत खुशी होगी, पर मुझे डर है कि मैं जंगल में आऊँ और वो शिकारी जानवर मुझे खा ना जाए।
मैं तुम्हारे साथ रहूँगा, तुम उसकी चिंता मत करो, सिर्फ मेरे बेटे को बचा लो। शेर खान की बात सुनकर जादुई गाय बाँध जाती है। वो दोनों शेर खान के घर जाते हैं। जादुई गाय शेर खान के बेटे को दूध पिलाती है और दो ही मिनट में शेर खान का बेटा पहले जैसा तंदुरुस्त हो जाता है। अपने बेटे को सही सलामत देखकर शेर खान बहुत खुश हो जाता है और जंगल के सभी जानवर भी खुश हो जाते हैं। शेर खान तब ऐलान करता है कि अपने जंगल की खुशामती के लिए जादुई गाय का जंगल में होना बहुत जरूरी है। यह हमारे जंगल के लिए एक वरदान है। अगर किसी ने भी जादुई गाय को हानि पहुंचाने की कोशिश की तो उसकी खैर नहीं। तब से जादुई गाय जंगल में ही रहने लगी और जंगल के जानवरों की मदद करने लगी।
दोस्तों, तुम्हें पता है, बाघ जंगल का सबसे खतरनाक जानवर होता है और सुंदरबन के बाघों को तो दुनिया में सबसे खूंखार माना जाता है। सुंदरबन में एक बाघ था जिससे सभी जानवर बहुत डरते थे, लेकिन कोई एक ऐसा भी था जो बाघ से बिल्कुल नहीं डरता था।
मैं हूँ जादूगर चूहा। <laughs>
हाँ दोस्तों, वो था जानवर चूहा। बिल्कुल नहीं डरता, किसी से भी नहीं डरता था। उसके दोस्त थे सुनहरा हिरण और छुटकू बंदर। लाइफ मजे में कट रही थी। चूहा अपने दोस्तों को अक्सर बढ़िया बढ़िया जादू दिखाता था।
दोस्तों, ये सामने टोपी देख रहे हो? मैं इसके अंदर से अभी खरगोश निकाल के दिखा सकता हूँ।
उसके दोस्त गौर से देख रहे थे और जैसे ही चूहे ने छड़ी घुमाई, उस टोपी के अंदर से एक खरगोश निकला। छुटकू बंदर और सुनहरा हिरण ताली बजाने लगे और बहुत खुश हुए।
अरे तुम लोगों की तालियों से खरगोश डरकर भाग गया, पकड़ो उसे।
जैसे तैसे खूब दौड़ भाग के वो खरगोश पकड़ में आया। इस तरह वो खूब मस्ती करते रहते थे। लेकिन एक दिन सुनहरे हिरण को रास्ते में बाघ मिल गया।
बाघ भैया, मुझे मत खाना प्लीज़।
लेकिन बाघ नहीं माना और उसने सुनहरे हिरण पर हमला कर दिया। सुनहरा हिरण अपनी जान बचाकर भागा और अपने दोस्तों के पास पहुँचा। उसने अपने दोस्तों को सारी बात बताई।
इस बाघ ने तो सभी जानवरों का जीना मुश्किल कर रखा है, कुछ करना पड़ेगा।
लेकिन हम तो बाघ
से मुकाबला नहीं कर सकते, वो इतना ताकतवर और हम इतने कमज़ोर। दोनों इस तरह हार कर नहीं बैठ सकते, कुछ तो करना पड़ेगा।
फिर चूहा अपने दोस्तों के साथ मिलकर बाघ से लड़ने की योजना बनाने लगा। फिर हिम्मत जुटाकर जंगल के और भी जानवर इस योजना में शामिल हो गए।
दोस्तों, हम सीधी लड़ाई में बाघ से नहीं जीत सकते, क्योंकि हम सबकी मिलकर भी ताकत बाघ से कम होगी।
जानवरों ने चूहे से पूछा कि फिर क्या करना चाहिए।
मुझे कुछ समय दो सोचने के लिए।
कुछ दिन बाद चूहा सभी जानवरों से मिला और सबको योजना बताई।
बहुत बढ़िया योजना है, हम सब तुम्हारे साथ हैं नन्हे चूहे।
फिर सभी जानवरों ने योजना के अनुसार काम करना शुरू कर दिया। सभी ने एक साथ मिलकर पूरा बंदोबस्त चूहे के कहे अनुसार कर दिया और फिर बारी आई छुटकू बंदर की। पूरा बंदोबस्त हो गया दोस्तों, अब मैं जाता हूँ और अपने हिस्से का काम करता हूँ।
गुड लक छुटकू बंदर, लेकिन सावधानी रखना क्योंकि इस काम में बहुत खतरा है।
बंदर वहाँ से निकला और सीधा पहुँचा बाघ की गुफा में। बाघ बंदर को वहाँ देखकर बहुत भड़क गया और ज़ोर से दहाड़ा। बंदर थोड़ा डरा, लेकिन योजना तो कुछ और ही थी। इसलिए बंदर बिना डरे बाघ के पास गया और उसके शरीर के बाल तोड़कर उन बालों से अपने दांत को साफ़ किया। बाघ, ए बंदर, तू पागल हो गया क्या? मौत आ गई है तेरी। लेकिन बंदर तो बाघ को मुँह चढ़ाने लगा। बाघ और गुस्से में आया। अब तो बाघ बंदर के पीछे और बंदर अपनी जान बचाने के लिए भागने लगा। भागते भागते दोनों एक पेड़ के नीचे पहुँच गए और बंदर रुक गया। अब तू मुझसे नहीं बचेगा बंदर। <laughs> अगर दम है तो मुझे हाथ लगा के दिखा बाघ। बाघ गुस्से से भरा हुआ बंदर की ओर चपटा और जानवरों द्वारा बनाए गए गोले में पहुँच गया। बंदर तो उछलकर पेड़ पर चढ़ गया और जंगल के सभी जानवर उस गोले के आसपास आकर खड़े हो गए।
बाघ, तुमने जानवरों का जीना मुश्किल कर दिया है, तुम्हें अपनी ताकत पर बहुत घमंड है। अब ये ताकत नहीं रहेंगी, तुम भी हमारे जैसे बन जाओगे।
ये कहकर चूहे ने अपनी छड़ी घुमाई और छड़ी के घूमते ही बाघ एक छोटे से खरगोश में बदल गया। सभी जानवर खुश हो गए और उसके बाद सब खुशी खुशी रहने लगे।
एक हरा भरा सा जंगल था और वहाँ एक बिल्कुल साफ़ नदी बहती थी। जंगल के सभी जानवर उसी नदी पर पानी पीने के लिए आते थे। उन सभी जानवरों में एक ऊँट और उसके दो बच्चे भी थे। ऊँट बहुत ही शांत जानवर था और वो अपने बच्चों को भी अक्सर सभी जानवरों से मिलजुल कर रहने और कभी किसी से लड़ाई ना करने की सीख दिया करता था। ऊँट बोला, बच्चों, हमेशा प्यार से रहना और बुरे लोगों से दूर रहना। कभी उनके बहकावे में मत आना। बच्चे रोज अपने पिता के साथ नदी पर पानी पीने जाते और सीधे घर चले आते। किसी भी जानवर से कोई लड़ाई झगड़ा नहीं था। लेकिन वहीं पास में रहने वाले एक भेड़िए की नज़र उन दोनों बच्चों पर काफ़ी समय से थी। भेड़िया अपने मन में बोला, इन ऊँट के बच्चों को देखकर तो मेरे मुँह में पानी आ जाता है। ना जाने कब ये मेरा शिकार बनेंगे। मेरे रास्ते का कांटा तो ये ऊँट है। भेड़िया ऊँट की वजह से उन बच्चों का शिकार नहीं कर पा रहा था, इसलिए अपने शिकार के लिए वो कुछ उपाय सोचने लगा। भेड़िए ने सोचा कि किसी तरह ऊँट बच्चों से दूर हो जाए तो उसका काम बन जाए। अगले ही दिन फिर से ऊँट और उसके बच्चे नदी पर पानी पीने गए। अब ऊँट तो भाई ऊँट ठहरे, पानी बहुत ज़्यादा पीते हैं ये, और पानी पीने में समय भी लगाते हैं। वो तीनों पानी पीने में लगे हुए थे और तभी भेड़िया वहीं पास झाड़ियों में आकर छुप गया और वो सब कुछ देख रहा था। भेड़िया बोला, मुझे कुछ ना कुछ करके दोनों बच्चों को ऊँट से दूर करना ही होगा। भेड़िए ने दिमाग लगाया और तभी उसको एक उपाय सूझा। भेड़िए ने चाल सोची और उसने अपने सिर पर थोड़ा लाल रंग लगा लिया। फिर वो ऊँट के पास गया और बोला, ऊँट भैया ऊँट भैया, मेरी मदद करो। देखो, मुझे बहुत चोट लग गई है और मेरा भाई वहाँ झाड़ियों के पीछे पड़ा हुआ है। मेरी मदद करो। ऊँट सोचता है कि भाई भेड़िए की बात पर भरोसा तो नहीं किया जा सकता है, लेकिन फिर वो कुछ सोचकर बोलता है, ठीक है, मैं तुम्हारी मदद करने के लिए चलता हूँ और बच्चों, तुम यहीं रुकना, कहीं जाना मत, मैं अभी लौट कर आता हूँ। अपने बच्चों को इतना समझाकर ऊँट भेड़ियों के साथ चल दिया और दूर झाड़ियों में जाकर ऊँट ने कहा, भेड़िए, यहाँ तो कोई नहीं है, कहाँ है तुम्हारा भाई? भेड़िया ज़ोर ज़ोर से हंसने लगा। <laughs> कौन सा भाई? मेरा तो कोई भाई नहीं है, ये सब तो तुम्हें फंसाने की चाल थी। भेड़िए ने एक लकड़ी का जाल ऊँट के लिए लगा रखा था और अब ऊँट उसमें फंस चुका था। ऊँट उस जाल से बाहर आने की कोशिश करने लगा और भेड़िया ऊँट के बच्चों को अपना शिकार बनाने के लिए वहाँ से चल पड़ा।
बच्चों के पास जाकर भेड़िया बोला, बच्चों, अब तुम दोनों मेरे शिकार हो। बताओ, मेरे पेट में सीधे जाना पसंद करोगे या मसाले के साथ? <laughs> ऊँट के बच्चे भेड़िए की बात सुनकर बहुत ज़्यादा डर गए। दोनों बच्चे मदद के लिए चिल्लाने लगे, मगर उनकी आवाज़ सुनने के लिए वहाँ पर कोई भी नहीं था। और वहाँ जाल में फंसा हुआ ऊँट अपनी पूरी ताकत से जाल को तोड़ने की कोशिश कर रहा था। ऊँट के बच्चों ने अब भगवान से प्रार्थना करनी शुरू कर दी और वो रोते रोते बोले,
हे भगवान, हमें बचा लो भगवान, हमें बचा लो।
भेड़िया बोला,
<laughs>
कोई नहीं बचाएगा तुम्हें, अब तुम दोनों मेरा खाना बनोगे। <laughs> भेड़िया ऊँट के बच्चों का शिकार करने के लिए आगे बढ़ने लगा और तभी एक चमत्कार हुआ और ऊँट की जाल को तोड़ने की कोशिश काम कर गई। जाल टूट चुका था और ऊँट बाहर आ गया था। वो जल्दी से अपने बच्चों के पास आया और भेड़िए को वहाँ देखकर बहुत ज़्यादा गुस्से में भर गया और बोला, भेड़िए, तूने मुझे धोखा दिया, अब मैं तुझे नहीं छोड़ूँगा। ऊँट को इतने गुस्से में देखकर भेड़िया डर गया। ऊँट ने गुस्से में अपनी बड़ी बड़ी और मज़बूत टांगों से भेड़िए पर जोरदार हमला कर दिया और एक ही बार में भेड़िए का काम तमाम कर दिया। ऊँट और बच्चे अपने घर के लिए चल पड़े। तो इस कहानी से हमें यह शिक्षा मिलती है कि बुराई का अंजाम हमेशा बुरा ही होता है। अच्छी लगी कहानी? जल्दी से हमारी वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए और ऐसी और कहानियों को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिए। मिलते हैं अगली कहानी में, तब तक के लिए बाय बाय।
जंगल बहुत खूबसूरत जगह है। जंगल के कुछ नियम है। हर जानवर का रंग, आकार और खूबी अलग अलग होती है। मुझे यह सुंदर रंग प्रकृति ने दिया है। मैं बहुत खुश हूँ। जंगल के सभी जानवर सफ़ेद हाथी से बहुत प्यार करते हैं और सफ़ेद हाथी के पास ताकत के साथ साथ अच्छा स्वभाव भी है। सफ़ेद हाथी मुश्किल समय में हर जानवर की मदद करता है, इसीलिए सब उसके दोस्त हैं।
इस हाथी के अनोखे रंग के कारण सब जानवर इससे प्यार करते हैं, लेकिन मैं ऐसा नहीं होने दूँगा। कुछ तो ज़रूर करूँगा।
शियार को ये सब बिल्कुल अच्छा नहीं लगता था। वो तो बस हर समय दूसरों को नुकसान पहुँचाने के बारे में सोचता रहता था। शियार हाथी को नुकसान पहुँचाने की चाल सोचने लगा।
किसी भी तरह मुझे सफ़ेद हाथी का रंग उतारना होगा।
शियार हाथी का रंग उतारने की जुगत में लग गया। क्या क्या नहीं किया उसने। कभी चुपके से हाथी को कपड़े से साफ़ करके देखा तो कभी ऊपर से चुपचाप हाथी के ऊपर पानी डाल दिया। लेकिन हाथी का रंग तो प्राकृतिक रंग था, वैसा का वैसा ही रहा।
सारे उपाय करके देख लिए, ये छूटता क्यों नहीं है?
सियार बहुत कोशिशों के बाद उदास होकर बैठा था। उसे कुछ सूझता तब तक एक बैलगाड़ी जंगल के रास्ते पर रुकी हुई दिखी। शायद उस बैलगाड़ी का मालिक कहीं चला गया था। सियार गाड़ी को देखने लगा।
अरे ये क्या है?
बैलगाड़ी में एक बहुत बड़ी टंकी रखी हुई थी। सियार उस टंकी में झाँक कर देखने लगा। भाई वो देख ही रहा था कि अचानक उसका बैलेंस बिगड़ गया। आ, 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 गिर पड़ा, सर फूट गया मेरा, ये क्या है? वो टंकी नीले रंग से भरी हुई थी। सियार उस टंकी में गिर गया और उसके हिलने से टंकी गिर पड़ी। सियार बाहर निकला, पूरा का पूरा नीला। अब सियार का रंग बिल्कुल बदल चुका था। सियार अब नीला सियार बन गया था।
अरे वाह, ये तो कमाल हो गया। हाथी का रंग नहीं छूटा तो क्या हुआ, मेरा रंग तो नीला हो गया। जंगल के सभी जानवर अब मेरे फैन होंगे।
अपना नीला रंग लेकर नीला सियार जंगल के अंदर पहुंचा। जिस जिस जानवर ने उसे देखा देखता ही रह गया। तो उस जानवर तो उसकी तारीफ ही किए जा रहे थे। अरे वाह, क्या रंग है, तुम तो कमाल के लग रहे हो। सियार उन तारीफों से बहुत खुश हो गया था। अब सियार ने सफेद हाथी के पास जाने का सोचा। हाथी के मजे लेने पहुंच गया सियार।
क्या हो हाथी, कैसा लग रहा हूं मैं और कैसा है मेरा नीला रंग? ये ये
तुम अच्छे लग रहे हो, लेकिन ये रंग कितने दिन रहेगा?
क्या मतलब है कितने दिन रहेगा? कोई मजाक है क्या? हमेशा रहेगा ये रंग।
ठीक है भाई, अब मैं चलता हूँ, नदी में नहाने जा रहा हूँ, क्या तुम चलोगे?
हाँ हाँ क्यों नहीं।
सफेद हाथी और नीला सियार नदी में नहाने जा रहे थे, तभी हाथी बोला, ए सियार, नदी में उतरने से पहले जरा सोच लो,
अरे क्या मैं डरपोक हूँ?
कहीं तुम्हारा रंग न निकल जाए इसलिए कह रहा हूँ। सियार नहीं माना और शेख ही बघारने के चक्कर में नदी में उतर गया। हाथी तो मस्ती बना रहा था, लेकिन सियार नदी के पानी का रंग नीला होते देख चौंक गया।
अरे ये क्या, ये पानी नीला क्यों हो गया?
<laughs> अरे तुम्हारे शरीर का रंग है सियार बाबू, जैसा कि मैंने कहा था। सियार नदी से बाहर निकल आया और अब पूरी तरह पहले जैसा हो चुका था। अपना रंग देखकर उदास हो गया, लेकिन हाथी ने उसे समझाया, दोस्त तुम जैसे हो बहुत अच्छे हो, भगवान ने सबको एक अलग पहचान दी है और हमें उस पहचान का सम्मान करना चाहिए। अब सियार खुश था, बात समझ आ गई थी, उसकी हाथी से दोस्ती भी हो गई थी। शिक्षा, हम जैसे हैं बहुत अच्छे हैं, हमें अपनी बुरी आदतों को बदलना चाहिए।